वीडियो को लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें। आज हम करेंगे पाठ एक, Chapter1 यानी कि पाठ एक, Chapter1 इस जल प्रलय में। इस जल प्रलय में के प्रश्न उत्तर। तो सबसे पहला हमारा प्रश्न क्या है? बाढ़ की खबर सुनकर लोग किस तरह की तैयारी करने लगे? तो उत्तर हमारा क्या रहेगा? बाढ़ की खबर से सारे शहर में आतंक मचा हुआ था, यानी कि बहुत ज़्यादा शोर शराबा, लोग बहुत परेशान हो रहे थे। लोग अपने सामान को निचली मंजिल से ऊपरी मंजिल में ले जा रहे थे। खरीद बिक्री बंद हो चुकी थी। लोग घरों में खाने का सामान, दिया सलाई, मोमबत्ती, दवाइयाँ, किरोसिन आदि का प्रबंध करने में लगे हुए थे। नंबर टू, बाढ़ की सही जानकारी लेने और बाढ़ का रूप देखने के लिए लेखक क्यों उत्सुक था? उत्तर, लेखक ने हमेशा बाढ़ से हुए विनाश के विषय में सुना था। उन्होंने अनेक रचनाएँ भी बाढ़ से संबंधित लिखी थी और उन रचनाओं के लिए उन्हें पुरस्कार भी मिला था, परंतु उन्हें बाढ़ को देखने का अवसर कभी प्राप्त नहीं हुआ। इसलिए लेखक बाढ़ की जानकारी लेने और उसका रूप देखने के लिए उत्सुक था। प्रश्न नंबर तीन, सबकी जबान पर एक ही जिज्ञासा, पानी कहाँ तक आ गया है? इस कथन से जनसमूह की कौन सी भावनाएँ व्यक्त होती हैं, यानी कि लोगों की? उत्तर, इस कथन से लोगों में जिज्ञासा के भाव उठते हुए जान पड़ते हैं। सबके मन में व आंखों में एक ही प्रश्न जिज्ञासा का रूप ले चुका था कि पानी कहाँ तक पहुंच गया होगा, पानी कौन से हिस्से को निगल गया होगा। सभी लोग बाढ़ के भय से नहीं अपितु बाढ़ के पानी की गति के विषय में जिज्ञासु थे, यानी कि वो ये जानना चाहते थे कि बाढ़ कितनी है, कैसी है।
जिन्होंने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया, वो सब्सक्राइब और लाइक ज़रूर कर लें ताकि उन्हें हमारी और वीडियो भी मिलती रहे। और बेल का बटन दबाना ना भूलें। प्रश्न नंबर चार, मृत्यु का तरल दूत किसे कहा गया है और क्यों? उत्तर, लेखक ने मोटी डोरी की शक्ल में गेरुआ झाग फेन में उलझे बाढ़ के पानी को तरल दूत कहा है, क्योंकि ये पानी तरल था पर मौत का संदेश लेकर तेज़ी से आगे बढ़ रहा था, इसलिए इसे मृत्यु का तरल दूत कहा गया है। प्रश्न नंबर पाँच, आपदाओं से निपटने के लिए अपनी तरफ़ से कुछ सुझाव दीजिए। उत्तर, वैसे तो इसका उत्तर आपने अपने आप लिखना है, लेकिन आपको समझाने के लिए मैं एक उत्तर दे रही हूँ। बाढ़ एक प्राकृतिक आपदा है, यानी कि प्रकृति के हिसाब से आती है, ये कोई लेके नहीं आता। इसका कारण मूसलाधार वर्षा के कारण नदी का जल स्तर बढ़ना है तथा सभी जगह भराव हो जाता है, यानी कि पानी पानी भर जाता है सारे में। लोगों को अपने स्थानों को छोड़कर ऊँचे स्थानों पर आश्रय लेना पड़ता है, यानी कि वहाँ पर अपना ठिकाना बनाना पड़ता है। इससे निपटने के लिए नावों का उचित प्रबंध होना चाहिए। पर्याप्त मात्रा में खाद्य सामग्री होनी चाहिए। स्वयंसेवी संस्थाओं व सरकार को पहले से ही तैयारी रखनी चाहिए। पर्याप्त मात्रा में दवाइयाँ व चिकित्सा के लिए डॉक्टरों को भी नियुक्त करना चाहिए। प्रश्न नंबर छः, यह जब दानापुर डूब रहा था तो पटनिया बाबू लोग उलट कर देखने भी नहीं गए। अब बूझो, इस कथन द्वारा लोगों की किस मानसिकता पर चोट की गई है? उत्तर, इस कथन में गाँव के गवार ने शहर के बाबू लोगों की स्वार्थी मानसिकता पर चोट की है, यानी कि उसने ये कहा है कि जो गाँव के लोग होते हैं वो मतलबी होते हैं। उसके अनुसार जब दानापुर में बाढ़ के कारण महाविनाश फैल गया था तब कोई भी पूछने नहीं गया, पर आज जब स्वयं का शहर डूब रहा है तो खुद हालचाल पता करने चले आ रहे हैं।
प्रश्न नंबर सात, खरीद बिक्री बंद हो चुकने पर भी पान की बिक्री अचानक क्यों बढ़ गई थी? उत्तर, बाढ़ में बस अगर खुली थी तो पान की दुकानें तथा उनके द्वारा लगाए गए रेडियो व ट्रांजिस्टर लगातार बाढ़ का हाल समाचार सुना रहे थे। लोग बाढ़ का हाल जानने के लिए पान वाले पर भीड़ लगाए थे। वे पान भी खरीदते और बाढ़ की स्थिति का भी पता लगा रहे थे। जिन्होंने अभी तक भी सब्सक्राइब नहीं किया, वो सब्सक्राइब और लाइक ज़रूर कर लें और घंटी का बटन दबाना ना भूलें। प्रश्न नंबर आठ, जब लेखक को यह एहसास हुआ कि उसके इलाके में भी पानी घुसने की संभावना है तो उसने क्या-क्या प्रबंध किए? उत्तर, लेखक ने सबसे पहले अपने लिए एक सप्ताह की पत्रिकाएँ खरीदी। फिर घर जाने पर गैस की स्थिति की जानकारी अपनी पत्नी से ली। आलू, मोमबत्ती, दिया सिलाई, सिगरेट, पीने का पानी, दवाइयों का प्रबंध किया। प्रश्न नंबर नौ, बाढ़ पीड़ित क्षेत्र में कौन-कौन सी बीमारियों के फैलने की आशंका रहती है? उत्तर, हैजा, मलेरिया, टाइफाइड आदि बीमारियाँ फैलने की संभावना रहती है। प्रश्न नंबर दस, नौजवान के पानी में उतरते ही कुत्ता भी पानी से कूद गया। दोनों ने किन भावनाओं के वशीभूत होकर ऐसा किया? उत्तर, दोनों ने एक दूसरे के प्रेम में वशीभूत होकर ऐसा किया, क्योंकि जब डॉक्टर ने बीमार युवक के कुत्ते को नौका में ले जाने को मना कर दिया, तब वह युवक भी नौका से उतर गया। वह दोनों एक अनूठे प्रेम के प्रतीक हैं। प्रश्न नंबर ग्यारह, अच्छा है कुछ भी नहीं, कलम थी वह भी चोरी चली गई। अच्छा है कुछ भी नहीं मेरे पास। मूवी कैमरा, टेप रिकॉर्डर आदि की तीव्र उत्कंठा होते हुए भी लेखक ने अंत में उपर्युक्त कथन क्यों कहा?
उत्तर, यहाँ पर लेखक ने बाढ़ से उत्पन्न दुख को व्यक्त किया है। लेखक पहले इस घटना को कैमरे में कैद करना चाहता था, तब कैमरा नहीं था। फिर वह लिखना चाहता था, तब उसकी कलम भी उसके पास नहीं थी, वह भी चोरी हो गई थी। तब लेखक ने सोचा कि अच्छा ही हुआ कि ना मैं कैमरे में कैद कर सका, ना ही लिख सका। बाढ़ में इसे बार बार देखकर पढ़कर दुख ही होता, कुछ प्राप्त ना होता। प्रश्न नंबर बारह, आपने भी देखा होगा कि मीडिया द्वारा प्रस्तुत की गई घटनाएँ कई बार समस्याएँ बन जाती हैं। ऐसी किसी घटना का उल्लेख कीजिए। तो इसको भी आप अपने आप भी लिख सकते हैं। तो हमने एक इसका उत्तर दिया है। तो सुनिए, 30 अगस्त 2007 में लाइव इंडिया चैनल ने सर्वोदय विद्यालय की एक अध्यापिका उमा खुराना पर स्टिंग ऑपरेशन करके पूरे भारत में सनसनी फैला दी थी। यानी कि बहुत ज्यादा ऐसा हो गया था, भाई है क्या ये, क्या हो गया ऐसा। उन पर यह आरोप था कि उन्होंने अपने ही विद्यालय की छात्राओं से वेश्यावृत्ति करवाई, यानी कि गलत काम करवाया। अन्य चैनलों ने भी बिना जांच पड़ताल किए इस घटना को बढ़ चढ़कर दिखाया। इसका परिणाम यह हुआ कि दिल्ली के दरियागंज इलाके में हिंसा भड़क गई। विद्यालय और उमा के घर पर पथराव होने लगे। विद्यालय ने उन्हें हटा दिया और पुलिस ने भी गिरफ्तार कर लिया। उमा के साथ मारपीट तथा दुर्व्यवहार किया गया। बाद में पुलिस की कार्रवाई से पता चला कि यह आरोप गलत था। बाद में चैनल ने ऑपरेशन करने वाले प्रकाश सिंह पर आरोप लगाकर पल्ला झाड़ लिया, यानी कि उन्होंने किसी एक व्यक्ति पर आरोप लगा दिया और कह दिया हमारा कोई कसूर नहीं था। बिना सही जांच पड़ताल करे ऐसा करने पर मीडिया द्वारा माफी मांगने पर उनका दुख कम नहीं किया जा सकता और ना ही उनका खोया हुआ सम्मान वापस दिलाया जा सकता है।
प्रश्न नंबर तेरह, अपनी देखी सुनी किसी आपदा का वर्णन कीजिए। उत्तर, तो ये मेरी देखी हुई आपदा है जिसका मैं ज़िक्र कर रही हूँ, यानी कि सुनी हुई भी है और देखी हुई भी है, दोनों बातें हैं इसमें मिली जुली। हाँ, मैंने एक बार भूचाल को महसूस किया था जिससे सभी कुछ हिलने लगा था और सभी लोग अपने घर छोड़कर खुले मैदान में आ गए थे। हमारे इलाके में इससे कोई नुकसान नहीं हुआ। तो ये तो थी मेरी देखी हुई घटना, लेकिन इसकी गति गुजरात में अधिक होने के कारण बहुत नुकसान हुआ, जान का भी और माल का भी, जो कि मैंने बाद में टीवी पर समाचार में सुना और वहाँ पर हुए जान माल के नुकसान के दृश्य भी देखे। धन्यवाद।